यह तो पूरा संसार जानता है कि पृत्वी के पास ये कही चंदरमा है पर चाइना के लिए 2020 में दो चंदरमा हो जाएंगे जी हाँ आपने सही सुना चाइना अपने देश के लिए खुद का चान बनाने जा रहा है जो कि पृत्वी के चान से आड़ गोना जादा चमक्तार हो का तो चलिए जाने इस चान के बारे में हाई गाइस मैं हूं सतीश आप देख रहे हैं रन विच साइज दोस्तों अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करने और बगल के बैल आइकन को तो जरूर दबा देना 2020 में चीन के शहर चेंगणू में मौझूद लोग रात में दो चान्द देखेंगे एक चान असली होगा तो एक चान नकली इस नकली चान को बनाने का मक्सद यह है कि चीन इस चान की मदद से अपने चेंगणू नाम के शहर को रात के समय रोशन करेगा जिसे की स्ट्रीट राइट की समस्या खतम हो जाएगी इस नकली चान में एक खास केमिकल की परत चड़ाई जाएगी जो की रात के समय सूर्य की रौशनी को असली चान के मुकाबले आड़ गोना जादा रिफ्लेक्ट करेगा जिससे रात के समय ऐसा लगेगा मानों शाम हो रही हो इस चान को धर पर चीन को इलेक्टरिसिटी में अर्बो रुपय की बचहत होगी क्योंकि इस चान को इलेक्टरिसिटी की ज़रूरत नहीं होगी चेंगलू शहर में स्ट्रीर लाइट की वज़े से हर वर्ष एक हजार करोर रुपए की इलेक्रिसिटी खर्च होती है और चीन ने इसका अच्छा उपाए निकाला है वहीं 2022 तक चीन अपने तीन और शहरों को नकली चांद से रोशन करेगा फिलाल तो अभी इसके टेस्टिंग चल रही है यह देखा जा रहा है कि इस चांद की मदद से लोगों को कोई प्रॉबलम तो नहीं होगी साथी यह देखा जा रहा है कि स्पेस उब्जर्वेशन के समय यह चांद बाधा नडाले यह कोई नई बात नहीं है 1990 की तशक में रूस ने एक आइने को आस्मान में भेजा था जो की सूरे की लाइट को रिफलक कर रूस के कई शहरों को रात में जगमक करता था पर 1999 में यह आइना नस्ट हो गया उसके बाद जैनवरी 2018 में अमेरिकन फर रॉकेट लैब ने एक मारव निर्मित स्टार को लॉंच किया पर इसका खुछ काम नहीं था और यह सिर्फ एक फाल्तू था जिसे वग्यानिकों ने हटाने की मांग की कि क्योंकि यह नकली तारा स्पेस अब्जर्वेशन के समय बाधा डाल रहा था हो सकता है कि हम भारते भी अगले 10-12 वर्षों में अपने देश में भी ऐसी टेकनोलोजी देखेंगे चीन के इस आइडिया से यह तो साफ हो गया कि हमारी दुनिया टेकनोलोजी में बहुत विकास कर रही है आज के लिए बस इतना हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को शेर करना न भूले धन्यवाद